देखिए आईए अब हम चैप्टर 3 शुरुआत कर रहे हैं और उस टॉपिक का नाम है हमारा लूपिंग बहुत ही इंट्रस्टिंग बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक है ये भी और बहुत इंपोर्टन्स रखता है ये आपकी प्रोग्रामिंग के अंदर बिकाउज आपके फंडमेंटल्स और चैप्ट आपके यहीं से बनते हैं तो बहुत इंपोर्टन्स रखता है ये तो सबसे पहले जो हम यहाँ पे लूप पढ़ेंगे वोगा हमारा फॉर लूप सेकेंड हम यहाँ पर पढ़ेंगे वा लूप और थार्ड हम पढ़ेंगे हमा ये सारी problems हम यहाँ पर पढ़ेंगे और loop की मदद से हम इनको solve करने की कोशिश करेंगे तो आपको in-depth knowledge मिलेगी इस chapter के अंदर की programming चलती कैसे है ठीक है इसके बाद हम यहाँ पर पढ़ेंगे break and continue statements ये भी बहुत important है और end में हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे कि इन तीनों loops में difference क्या है semester exams में mostly ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि while और do while loop में difference क्या है तो इन loops के बीच में जो differences हैं उन्हें highlight करेंगे और वो इस course के end में हम जानने की कोशिश करेंगे तो आईए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं for loop के साथ तो आईए सबसे पहले for loop का syntax देखते हैं